आज बना रहे हैं बनाना pancake. बहुत ही टेस्टी और लाजवाब लगता है ये खाने में और बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसान है। आप चाहें तो इसे बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं, बच्चे इसे बहुत मन से खाएंगे। तो आइए बनाते हैं इस हेल्दी recipe को। वीडियो अच्छी लगे तो like, share और चैनल को subscribe ज़रूर करें। बनाना pancake बनाने के लिए एक ब्लेंडर या ग्राइंडर ले लें और उसमें डाल दें एक कप दूध। इसी के साथ इसमें एक कप चीनी डाल दें और दो केला डाल दें छीलकर। ये जो मेजरिंग कप मैंने इस्तेमाल किया है ना चीनी और दूध डालने के लिए, वो 160 ml का है। वैसे सारे Ingredients मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूँगी, आप वहाँ पे ज़रूर चेक करें। बस केला डालकर अब इसे अच्छी तरह ब्लेंड करके एक साइड रख दें। देखिए मैंने इसे ब्लेंड कर लिया है। अब एक मिक्सिंग बोल लें और उसमें डाल दें दो कप मैदा। ये जो मेजरिंग कप आप देख रहे हैं ये 250 ml का है। इसी के साथ इसमें एक चम्मच Baking powder डाल दें, वन थर्ड कप इसमें Milk powder डाल दें और वन फोर्थ छोटा चम्मच इसमें मीठा सोडा यानी कि Baking soda डाल दें। पहले इन सारी चीज़ों को ना अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद जो हमने दूध, चीनी और केले का मिक्सचर तैयार किया है ना, उसे डालकर थोड़ा-थोड़ा डालेंगे, एक बार में सारा नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा डालते हुए इसे अच्छी तरह मिक्स कर लें। ये ध्यान रखें कि इसमें गुठलियाँ ना पड़ें। आप चाहें तो जो इलेक्ट्रिक बीटर आता है ना ब्लेंडर, उससे भी इसे ब्लेंड कर सकते हैं। एक चम्मच इसमें Vanilla एसेंस डालकर अच्छी तरह मिक्स कर लें। देखिए अभी इसकी जो कंसिस्टेंसी है ना काफ़ी थिक है, यानी कि गाढ़ी है। इसको पतला करने के लिए इसमें थोड़ा-थोड़ा करके दूध डालें। जितना हमें ज़रूरत होगा ना उतना ही दूध डालेंगे, इसलिए आप थोड़ा-थोड़ा करके डालें। अभी मैंने इसमें आधा कप ही डाला है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ one third cup refined oil. बस इसे डालकर अच्छी तरह मिक्स कर लें। ये जो Refined oil है ना, इसमें कोई फ्लेवर नहीं होना चाहिए, प्लेन होना चाहिए। बस इसे डालकर अच्छी तरह मिक्स कर लें और आप देख रहे होंगे इसकी कंसिस्टेंसी कैसी है। सिंपल सी बात है, जिस तरीके से हम केक बनाते हैं ना, बस वैसे ही कंसिस्टेंसी इसकी हमने बनानी है। अब एक पैन गरम करें। ये मैंने नॉन स्टिकी पैन लिया है। अगर आप लोहे का तवा इस्तेमाल कर रहे हैं तो पहले उसके ऊपर ऑयल ज़रूर लगाएं। ये नॉन स्टिकी पैन है तो इसके ऊपर कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं है। वैसे आपको बताऊं, नॉन स्टिकी पैन पर ये सब चीज़ें बहुत ही अच्छी बनती हैं और देखने में भी बहुत सुंदर लगती हैं। तो बस थोड़ी देर बाद इसके ऊपर ऑयल इस तरीके से लगा दें और कुछ सेकंड्स के लिए छोड़ दें। जब आपको लगे इस तरीके से हल्का सुनहरा जैसा आपको दिख रहा है ना, दिखने लगे ना, तब इसे आप पलट दें।
और इसे हमने सेकना है धीमी आंच पर। आप कुछ सेकंड्स बाद देखेंगे ये जो pancake है बनकर तैयार हो चुका है। देखने में ये जितना अच्छा लग रहा है ना, यकीन मानिए खाने में भी ये बहुत ही ज़्यादा लाजवाब लगता है। देख रहे हैं ना कितना खूबसूरत बनकर तैयार हुआ है। बस इसी तरीके से जो सारा pancake है ना बनाकर तैयार कर लेंगे। मैंने दो तवा रख लिया है ताकि मैं इसे जल्दी जल्दी बना सकूँ। बस इस पे भी डाल देते हैं और ध्यान रखना है गैस का फ्लेम धीमा ही रखना है। कुछ सेकंड्स के बाद इसके ऊपर ऑयल लगा दें इस तरीके से और जब आपको हल्का सा सुनहरा नीचे से दिखने लगे ना तब इसे पलट दें। बस इसी तरीके से सारा pancake आप धीमी आंच पर बनाकर तैयार कर सकते हैं। तीन चार दिन के लिए आप इसे फ्रिज में स्टोर करके भी रख सकते हैं और जब मन करे आप बच्चों को एंजॉय करने के लिए दे सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ ये recipe आपको ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, share और चैनल को subscribe ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.